दूध और मैक्रोनी से बना नाश्ता, ये है white souse pasta. जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए white souse pasta की बहुत ज़्यादा टेस्टी एकदम चीज़ी रेसिपी लेके आई हूँ। इस पास्ता को खाने के बाद बाकी के सारे पास्ते खाना भूल जाएंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी एकदम चटपटा है। तो चलिए झटपट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं, जो देखने खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कप मैक्रोनी। मैक्रोनी सेब में या पास्ता सेब में कोई भी आपको सेब मिल जाए उसमें आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक कप लिया है, आपको जितना बनाना है उतना आप ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके एक बर्तन में तीन से चार ग्लास पानी को बॉईल करने की रख दिया है। पानी में बढ़िया से बॉयल आएगा, उससे पहले हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच ऑयल, कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ नमक। अच्छे से इनको मिक्स कर देते हैं और बढ़िया से इसमें एक बॉयल आने देते हैं। ये देखिए पानी में अच्छे से बॉयल आ चुका है। तो अब हम इसमें अपने पास्ता को डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, आप जब भी कोई भी पैकेट लेके आ रहे हैं पास्ता की, तो उस पर आप उस पर देख लीजिए कि कितने मिनट में ये कुक होगा। किसी को पाँच मिनट लगते हैं, किसी को छः से सात मिनट लग जाते हैं, किसी को आठ मिनट, किसी को दस से बारह मिनट। और यानी कि पास्ता को बनने में दस से पकने में दस मिनट से ज़्यादा नहीं लगता है। तो आप पहले उसको पढ़ लीजिए कि कितना टाइम लग रहा है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको पास्ता को पकाना है। यानी कि जब तक पका लेंगे जब तक अच्छे से एकदम से इस तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए मुझे यहाँ पर इसको पकाते हुए टोटल नौ मिनट का टाइम लगा है। और ये देखिए पास्ता हमारा कितना बढ़िया से पक चुका है। यानी कि जिस तरह से हम हाथ से इसको दबा रहे हैं तो काफ़ी बढ़िया से ये सॉफ्ट हो रहा है। काफ़ी गर्म है तो हाथ से नहीं छुपा रहे हैं, तो इस तरह से आप इसको फॉक की हेल्प से, चम्मच की हेल्प से आप इसको मैश करके देख सकते हैं। काफ़ी बढ़िया हमारा एकदम पास्ता सॉफ्ट बन चुका है। बिल्कुल हलवे जैसा इसको हमें सॉफ्ट नहीं करना है, नहीं तो हमारा जो पास्ता है खिला खिला नहीं बनेगा। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम थोड़ा सा पानी निकाल लेंगे पहले ही कटोरी में। चार से पाँच चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर पानी को निकाल लिया है। ये पानी हम अलग रख देंगे, ये हमें बाद में काम आएगा। अब हम क्या करेंगे, सारे पास्ता को हम एक स्टेनर में निकाल देते हैं अच्छे से। और जैसे हम इसको स्टेनर में से निकालेंगे, ऊपर से हम इसमें ठंडा पानी डाल देते हैं। ठंडा पानी डालने से क्या होता है कि जो पास्ता है वो आपस में चिपकेगा नहीं और बहुत ही बढ़िया एकदम खिला खिला बनेगा। अब हम रखेंगे फिर से गैस ऑन करके एक कढ़ाई और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच घी। जी हाँ फ्रेंड्स, सिर्फ आधा छोटा चम्मच डालेंगे, इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारा जो पास्ता है बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली हो जाएगा। और मैंने यहाँ पर ले ली है तीन से चार लहसुन की कलियाँ, जिनको मैंने इस तरह से बारीक चॉप कर लिया है। इनको हम डाल देंगे इसमें। अच्छे से हम लहसुन को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं गोल्डन ब्राउन होने तक। इससे पास्ता में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, आप इसको ज़रूर डालिएगा। एक बारीक कटा हुआ मैंने यहाँ पर प्याज ले लिया है, प्याज को डाल देंगे। प्याज को भी हमें अच्छे से थोड़ा सा सौटे कर लेना है, यानी कि सब्जियों को हमें बहुत ज़्यादा एकदम फ्राई नहीं करना है, हल्का हल्का सा सारी सब्जियों को सौटे करते जाएंगे। ये देखिए हल्का सा जो गोल्डन पिंक जैसा हो गया है। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है एक बारीक कटा हुआ गाजर। सब्जियाँ आपके पास जो भी अवेलेबल है वो आप इसमें डाल सकते हैं। आप इसको जितना चाहे हेल्दी टेस्टी अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो गाजर को भी हम हल्का सा थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर एक शिमला मिर्च डाल दी है।
इसको भी इसमें डाल देंगे। एक बारी कटा हुआ टमाटर लिया है। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से हम सौटे करेंगे इस तरह से। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे हम इनको तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से सौटे कर लेंगे, जिससे कि ये हल्की हल्की सी सॉफ्ट हो जाएँगी, हल्का सा क्रंचीनेस भी रहेगा, हल्का सा क्रंचनेस रहेगा तभी इसमें अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको हम जल्दी पकाने के लिए इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक। और नमक डाल के अच्छे से हम थोड़ा सा इनको मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से हम इनको पका लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर इनको पकते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अभी आप देख सकते हैं कि पहले से काफ़ी हल्की हो गई हैं, थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो गई हैं। अब हम ये सारी सब्जियों को एक अलग बर्तन में निकाल देते हैं। फिर से हम रखेंगे गैस ऑन करके सेम कढ़ाई और इसमें मैं डाल रही हूँ यहाँ पर ये एक चम्मच बटर। ये देखिए, मैंने दो चम्मच भर के यहाँ पर बटर डाल दिया है। बटर को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर आप बड़ा चम्मच ले रहे हैं तो एक चम्मच डालिएगा। मैं यहाँ पर छोटा चम्मच डाल रही हूँ, इसलिए मैं दो चम्मच बटर का यूज किया है। और मैं यहाँ पर डाल रही हूँ मैदा। मैदा इसमें डालूंगी मैं तीन चम्मच। आपको जितना आपको थिक इसकी ग्रेवी बनानी है उसी अकॉर्डिंग आप मैदा डाल सकते हैं। मैं एक कप के हिसाब के आपको बता रही हूँ, तो मैंने तीन चम्मच इसमें मैदे का यूज किया है। अब हम अच्छे से मैदे को मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट के लिए इसको हल्का सा हम भून लेते हैं, जिससे कि मैदे का कच्चापन इसमें से निकल जाएगा। कच्चा मैदा आप बिल्कुल भी मत डालिएगा, यानी कि डालते आप दूध मत डालना डायरेक्ट, क्योंकि वो थोड़ा कच्चापन रहेगा तो पेट में थोड़ा दर्द भी कर सकता है, इसलिए थोड़ा सा पहले भून लीजिएगा। अब मैं यहाँ पर डालूंगी इसमें दो कप दूध। तो पहले हम एक कप दूध लेंगे, उसको हम थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। एक साथ पूरा दूध बिल्कुल भी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे लम्स भी पड़ सकते हैं मैदा में। तो मैंने यहाँ पर टोटल एक कप दूध डाल दिया है। अच्छे से हम इसको बिस्क की हेल्प से फेंट देते हैं, जिससे कि जो मैदा के इसमें लम्स हैं वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा पेशेंस दिखाना पड़ेगा, क्योंकि लम्स हैं वो थोड़ा सा टाइम लेते हैं, एक दो मिनट का। और अब मैं यहाँ पर दूसरा कप दूध का भी डाल रही हूँ। ध्यान रखिए, मैंने यहाँ पर एक कप पास्ता के लिए दो कप दूध का यूज किया है। ये देखिए, सारी चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। और ये हमारी इस तरह की देखिए बिल्कुल थिक कंसिस्टेंसी का ये इस तरह से बैटर जैसा बन चुका है। इसी तरह का हमें बनाना है, जिससे कि हमारा पास्ता काफ़ी अच्छे से बन जाता है। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है ये मोजरेला चीज़। आप इसमें मोजरेला प्रोसेस छोटे छोटे क्यूब्स आते हैं वो ले सकते हैं, चीज़ स्लाइस आते हैं वो चीज़ डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर ये प्रोसेस चीज़ लिया है। अब अच्छे से हमने चीज़ को ग्रेट करके इसमें डाल दिया है। मैंने आपको पहले बताया, कोई भी चीज़ कैसा भी आपके पास है वो आप इसमें डाल सकते हैं। अच्छे से हम चीज़ को इसमें मिक्स कर देंगे। ये देखिए, चीज़ को मैंने मिक्स कर दिया है और चीज़ डालते ही अपने आप से सिर्फ एक मिनट भी नहीं लगता, थोड़ा कम ही टाइम लगता है और अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ इसमें एक छोटा चम्मच ऑरिगेनो।
और एक थ्री फोर चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर डाला चिल्ली फ्लेक्स, आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और वन फोर चम्मच मैंने यहाँ पर डाला है नमक। नमक हमें साफ़ साफ़ से डालना है क्योंकि चीज़ में भी नमक होता है और जब हमने पास्ता को बॉईल किया था तब भी नमक डाला है, सब्जियों को बॉईल करते टाइम पे भी हमने नमक डाला है, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर थोड़ा सा नमक डालना है। नमक ज़्यादा हो जाएगा तो टेस्ट ख़राब हो सकता है। अब हमने जो सब्जियों को फ्राई करके रखा है उसको भी हम डाल देंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी नाश्ता बन के तैयार होता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपने एक बार इस तरह से white souse pasta बना के खा लिया तो बाकी के सारे पास्ता खाना भूल जाएंगे, ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब हम इसमें अपने पास्ता को डाल देंगे। देखिए मैं आपको पहले ही बताया था कि अगर हम इसको ठंडे पानी में तुरंत धो लेंगे ना तो क्या होता है कि चिपकते नहीं हैं आपस में, एकदम खिले खिले बन जाते हैं। अब हम बढ़िया से इसको मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को। हल्के हाथों से ही मिक्स करेंगे जिससे कि जो पास्ता है वो टूटे ना और एकदम घुला घुला सा हो जाता है तो वो बेकार भी लगता है। तो अच्छे से इसको हम हल्के हाथों से ही मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को। मैंने यहाँ पर ये सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। अभी हमें थोड़ा सा थिक लग रहा है तो मैंने जो पानी निकाल के रखा था ना पास्ता बॉईल करते टाइम पे, वो हम इसमें डाल देंगे। तो ये प्रोसेस आप ज़रूर करिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे। अगर आप ये इस, इस तरह से पानी निकालना भूल चुके हैं तो आप नॉर्मल पानी तीन से चार चम्मच इसमें डाल सकते हैं। अब हम अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। ये देखिए कितना बढ़िया एकदम थिक कंसिस्टेंसी का हमारा पास्ता बन गया है। अभी हम इसको कवर करके सिर्फ दो मिनट के लिए पका लेंगे। दो मिनट में ये सारे मसाले अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएंगे। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं और हमारा एकदम बढ़िया white souse pasta बन चुका है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है, इतना ज़्यादा टेस्टी एकदम क्रीमी कंसिस्टेंसी का बना है। तो हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे एक प्लेट पर। आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए कितना बढ़िया एकदम white souse pasta हमारा बनके तैयार हुआ है। तो थोड़ा सा हम इसमें चिल्ली फ्लेक्स, थोड़ा सा ऑरिगेनो छिड़क देंगे ऊपर से, जिससे कि ये देखने में भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आप इसको गर्मा गर्म ही सर्व कीजिएगा, ठंडा ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। आप इसको गर्मा गर्म ही खाइएगा, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। ठंडा बिल्कुल भी मत खाइएगा, बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.